हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मकर राशि या मकर लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, महाशिवरात्रि रात में ये प्रयोग कर लीजिए, ये काम कर लीजिए, तो जो आप चाहते हैं वो होने वाला है। ये शिवरात्रि बड़ी ही दिव्य है और इसमें ये बड़ा ही दिव्य प्रयोग है। इसे करने से आपकी इच्छाएं, आपकी कामनाएं हैं, जो जो आप चाहते हैं वो होने वाला है। परंतु उससे पहले हम ये प्रयोग तो जानेंगे ही, उससे पहले हम एक ग्रह स्थिति की बात करने वाले हैं जो कि बड़ी ही दिव्य है और आपको बहुत सारे लाभ देने वाली है। कौन कौन से लाभ देगी, कौन सी ग्रह स्थिति, इसे जानते हैं। प्रिय दर्शकों, आपने इससे पहले संभव है कि बहुत सारी वीडियो जरूर देखी होगी बुध राशि परिवर्तन की। बुध 7 मार्च यानी कि कल ही अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं और अब मीन राशि में गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं और ये रहेंगे यहाँ 25 मार्च तक। तो आपने सुना होगा कि बुध नीच के हो चुके हैं, बुध राहु के साथ बैठ के और जड़ योग, जड़ बुद्धि योग बना चुके हैं, तो इससे बड़े नुकसान है, सही बात भी है। परंतु सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो हम दूसरे पहलू को समझने की कोशिश करेंगे कि आपको लाभ कैसे मिल सकता है, आप इससे बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं, कैसे प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि प्रिय दर्शकों, आप जानते हैं कि राहु यहाँ पर अक्टूबर 30 अक्टूबर 2023 से गोचर कर रहे हैं मीन राशि में और ये 18 महीने तक रहेंगे, मतलब एक राशि में 18 महीने तक रहते हैं। तो राहु यहाँ पर विराजमान है। ये राशि किसकी है? राशि है देवगुरु बृहस्पति की। और जानते हैं कि राहु के पास शरीर नहीं है, तो अब राहु को एक बड़ा ही दिव्य शरीर मिल चुका है। किसका? बुध का। बड़ा बुद्धिमान शरीर, क्योंकि बुध बुद्धि के कारक हैं और देवगुरु बृहस्पति किसके कारक हैं? ज्ञान के कारक हैं। तो राहु अब बुद्धिमान भी हो चुका है और ज्ञानवान तो पहले से ही हो चुका था। तो अब ऐसे ग्रह को एक दिव्य शक्ति जो रखता है, दिव्य चमत्कार करने वाला ग्रह माना जाता है, क्योंकि जो जादू होता है, आपने सुना होगा जादू मंत्र, इन सब चीज़ों का राहु कारक होता है और अचानक स्थितियों का भी राहु कारक होता है। आपने सुना होगा कि कोई व्यक्ति एक रोडपति से करोड़पति बन गया, बहुत विख्यात हो गया, बहुत कुछ उसको मान सम्मान धन सब कुछ प्राप्त हो गया, और एक व्यक्ति लखपति करोड़पति से रोडपति हो गया। इन <coughs> क्षमा करिएगा, इन सब कामों में राहु का बहुत बड़ा दिव्य हाथ होता है। तो अब वही स्थिति बन चुकी है, चमत्कार की स्थिति बन चुकी है। कैसे चमत्कार होगा, क्या लाभ होगा, आइए जानते हैं। क्योंकि प्रिय दर्शकों, बुध आपके भाग्य भाव के अधिपति भाग्येश बनते हैं और षष्ठम भाव के भी अधिपति बनते हैं और आपके तृतीय भाव में इस समय साहस के भाव में गोचर कर रहे हैं।
तो प्रिय दर्शकों, यदि आप अभी तक कोई भी काम कर रहे थे और उसमें रुकावटें आ रही थी, समस्याएं कुछ न कुछ आ रही थी और काम पूरा नहीं हो रहा था, अब 50% हो गया, 60% हो गया, परंतु फिर रुक गया, 90% हो गया, पर वहां पर कुछ न कुछ बाधाएं आई, रुक गई, तो अब आपको भाग्य का साथ मिलेगा जिससे रुके हुए काम बनेंगे। साथ में प्रिय दर्शकों, यदि आप अपने जीवन में कर्ज की स्थिति से परेशान थे, लोन आपने ले लिया था, कर्ज नहीं चुक रहा था, तो इस समय अब आपको कर्ज से मुक्ति मिलने का समय आ चुका है। इस समय आप प्रयास कर सकते हैं। या बहुत ज़्यादा रोग बाधाएं थी, बहुत ज़्यादा समस्याएं थी जीवन में, तो इनसे भी छुटकारा आपको अब मिलने वाला है। साथ में प्रिय दर्शकों, यदि आपसे जलने वाले बहुत लोग हो चुके थे, आपके शत्रु बहुत सारे हो चुके थे, आए दिन लोग आपसे वाद विवाद की स्थिति बना रहे थे, आपसे शत्रुता निभा रहे थे, तो अब ये समय आ चुका है कि आप अपने बुद्धि बल पर, अपने बुद्धिमत्ता के बल पर अपने शत्रुओं को भी मित्र बना सकेंगे, आप अपने शत्रुओं को अनुकूल कर सकेंगे। साथ में प्रिय दर्शकों, यदि अब साढ़े साती से आप परेशान हैं, पीड़ित हैं, आपको आलस्य आ रहा था, आप अपने काम को करने में सोच रहे थे नहीं आज नहीं कल करेंगे, परसों करेंगे, चलो बाद में करते हैं, इस चक्कर में काम रुक जा रहे थे, तो अब आपके अंदर एनर्जी की वृद्धि होने वाली है, जोश आने वाला, जिससे आप हर एक काम को बड़ी शीघ्रता से करेंगे और आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। साथ में प्रिय दर्शकों, यदि आप कोई कंपटीशन में हैं, कोई परीक्षा में हैं, प्रतियोगिता में हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं और सफलताएं नहीं मिल रही हैं, आप कोई काम करने जा रहे हैं, आप अपना स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, आप खेल कूद के क्षेत्र में हैं, सोशल मीडिया में आप वर्क करते हैं, कहीं भी वर्क करते हैं और आपको सफलताएं नहीं मिल रही हैं, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो आपको अब यहाँ पर भी आपको सफलता मिलने वाली है। तो प्रिय दर्शकों, ये बहुत सारे लाभ आपको देने वाले हैं बुध और राहु की युति की वजह से। और अब हम ग्रह स्थितियों के हिसाब से पहले प्रयोग जान लेते हैं और फिर महाशिवरात्रि का प्रयोग जानेंगे। तो ग्रह स्थितियों के लिए प्रयोग हम जो करने वाले हैं प्रिय दर्शकों, इसे रात्रि में करना है, क्योंकि राहु को आप जानते हैं ना कि रात्रि में बल, बलवान होता है, राक्षस है, रात्रि में बहुत बली होता है <clears throat> और बुध दिनों रात 24 घंटे बली माने जाते हैं। और आपने एक बात सुनी होगी कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन, विजुअलाइजेशन, तो रात्रि में ये विजुअलाइजेशन आपको करना होगा जो आप चाहते हैं। आप चाहते हैं कि मेरी नौकरी लग जाए, आप चाहते हैं कि मुझे कर्ज से मुक्ति मिल जाए, तो आपको सोचना है, सोने से पहले 5-10 मिनट पहले आपको बैठना है, सोचना है कि मुझे कर्ज से मुक्ति मिल चुकी है, मैं कर्ज दे चुका हूँ, खत्म हो चुका है। तो ये जो भी आप चाहते हैं इसका विजुअलाइजेशन करना है, सोचना है <clears throat> और ये आपको 25 मार्च तक करना है, क्योंकि बुध यहाँ कब तक रहेंगे? 25 मार्च तक विशेष रूप से। परंतु यदि इसे आप कंटिन्यू कर सकें जब तक राहु है मीन राशि में, यानी कि 18 महीने, अभी अक्टूबर से आए थे 2023 से, तो यहाँ मीन राशि में अभी 18 महीने एक राशि में रहते हैं, तब तक आपको ये विजुलाइजेशन करते रहना है। अब हम महाशिवरात्रि का दिव्य प्रयोग जानते हैं, क्योंकि संभव है कि बहुत सारे लोगों को अपनी राशि नहीं पता होगी, कुंडली नहीं पता होगी। ये प्रयोग हर व्यक्ति के लिए है, इसमें कोई भी राशि हो, कुछ भी हो, तो ये प्रयोग आप कर सकते हैं शिवरात्रि को। शिवरात्रि को कैसे प्रयोग करना कि भगवान शिव की आराधना करिए, पूजन करिए विधि विधान से। इसके बाद आपको 5 बेल पत्र लेना है और शिवलिंग पर रखना है। कैसे रखना है? पहली बेलपत्री जो है, आप जहां पर अशोक सुंदरी का स्थान होता है, जहां जल बहता है, वहां पर रखना है। और दूसरा जो बेलपत्री है तो आपको जहां माता पार्वती का हस्त कमल साइड में होता है वहां पर रखना है। और तीसरा शिवलिंग <coughs> क्षमा करिएगा, तीसरा जो शिवलिंग के ऊपर जल गिरता है बीच में, वहां पर रखना है। और चौथा बेलपत्र जहां से जल बहता है लास्ट में, वहां पर रखना है। परंतु जो अशोक सुंदरी के पास रखेंगे और जो बहता है जल वहां पर रखेंगे, लास्ट में जो जल बहता है उसका जो डंडी है जहां पकड़ते हैं उसे नंदी की तरफ होना चाहिए। और जो आ, माता पार्वती का हस्त कमल होता है वो बेलपत्र जब रखेंगे तो जो साइड की पत्तियां होती हैं वो शिवलिंग से टच हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो पांचवा बेलपत्र है वो नंदी के पास रखना, जो नंदी का पैर उठा होता है उसके पास में रखना है आपको। तो ये पांचों बेलपत्र का प्रयोग आपको करना है और इसे आपको 12 शिवरात्रि, एक तो ये महाशिवरात्रि हो गई और जो मासिक शिवरात्रि होती है, हर महीने शिवरात्रि होती है, तो उन शिवरात्रियों पर करना है पूरे, मतलब एक साल 12 शिवरात्रि। तो ये प्रयोग करिए और भगवान शिव से प्रार्थना करिए, जो भी इच्छाएं हैं, जो आप चाहते हैं, जो आपकी कामनाएं हैं, वो भगवान शिव से निवेदित करिए तो जरूर भगवान की कृपा होगी। और इसे आप रोज कर सके तो और बढ़िया है। तो आप यदि जानना चाहते हैं कि मासिक शिवरात्रि कब कब होती है तो एक हमारा चैनल है chintamani vrat tyohar, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो वहां जाकर आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले समय में कब मासिक शिवरात्रि रहती है उसकी जानकारी आपको प्राप्त होती रहेगी। तो ये प्रयोग करिए और कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। और एक महत्वपूर्ण बात ये, इस वीडियो को हर व्यक्ति तक पहुंचाइए, व्हाट्सएप, फेसबुक, हर सोशल मीडिया में फैला दीजिए, क्योंकि यदि आपने हज़ार लोगों को भी यदि शेयर कर दिया और सौ लोगों ने भी कर लिया तो सौ लोगों का आप हित कर देंगे, उनका जो उनकी जो कामनाएं हैं उन्हें पूरी करने में आप मदद करेंगे। इससे और भी ज़्यादा अच्छा आपको पुण्य प्राप्त होगा, लाभ होगा। तो इसे ज़रूर शेयर करिएगा और भगवान शिव की आराधना करिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।